36 गल के मुक्मंत्री बेशनो देव साय राजधानी रायपूर में ICAI द्वारा आयुजित अबोर्ड फॉर एक्सिलेंस इन फैनेंसियल रिपोर्टिंग कारिक्रम में शामिल हुए इस दोरान मुक्मंत्री ने फैनेंसियल रिपोर्टिंग के शित्र में उत्प्रष्ट प्रदर्शन करने वाले विती और गैर विती ओदिविक और स्विवक शित्र की संस्थाओं और चार्टर्ड अकाउंटेट्स को प्रुष्कार प्रदान किये हैं कारिकर में शुक्षा मंत्री ब्रजवाहन अग्रेबाल भी मौजूद रहे इस मौके पर मुक्मंत्री बिश्नो दिव सायरे पुरुष्कार प्राप्त करने वाली संस्थाओं को बधाई देते हुए कहा कि 2047 तक भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ ववस्ता बरानी के प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी के संकल्प को पूरा करने में सभी वित्तिये गैर वित्तिये उद्योग और सेवा प्रदाता कंपनियों की बड़ी भागेदारी होगे उन्होंने का कि वर्दमान में हम दुनिया की पांच भी सबसे बड़ी अर्थ ववस्ता है और सभी के सहीयोग से निश्चित ही हैं हम अपने वित्तिये रक्षों को तैक करने में और सभे से पहले प्राप्ते कर देंगे कि आप लोग इस तरह का कारकम आयोजित करते हैं और निश्चित रूम से इस से चाहे हो संसा हो कंपनी हो चाहे ब्यक्तिगत हो उनका मनोबल बढ़ता है उत्सा से काम करने की पेड़ना मिलती है आज हमारा ये देश आथिक रूप से पाचवें इस्थान पर है दस वर्ष पीछे जाएं तो हम लोग दस्वें इस्थान पर थे और हमारे देश के ये सबसी प्रधान मंत्री जी का इस संकल्प है कि आने वाले 2047 तक हम अपने देश को तीसरी एकोनोमी के रूप में इस्थापित करेंगे